जिला कांगड़ा पुलिस ने अब ऐसे लोगों की एक फाइल तैयार की है जिसमें उन लोगों के नाम दर्ज हैं जिन्होंने नशे का कारोबार कर जिला कांगड़ा में अपनी जड़ें मजबूत की हैं और यहां के युवाओं को नशे के मक्कड़जाल में फंसाने का काम कर संपत्तियां अर्जित की हैं। पुलिस का मानना है कि ऐसे लोग जो नशे का कारोबार कर जिला कांगड़ा में महंगी जमीनें व आलीशान बंगले बनाकर बैठे हैं और इनमें अधिकतर लोग बाहरी राज्यों से संबंध रखने वाले पाए गए हैं। पत्रकारों को संबोधित करते हुए जिला पुलिस अधीक्षक संतोष पटियाल ने बताया कि पुलिस ने बाकायदा इन लोगों की पूरी जानकारी हासिल करने के लिए इस फाइल को तैयार किया है और जल्द ही इस फाइल को आयकर विभाग को भेजकर उन पर कार्रवाई के लिए संबंधित विभाग को कहा जाएगा। इन चौहत्तर लोगों ने बाहरी राज्यों से संबंध लोगों के नाम ज्यादा हैं और इन लोगों ने जिला कांगड़ा में नशे का कारोबार कर इन प्रॉपर्टियों को अर्जित कर रखा है। पुलिस ने ऐसे लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करने के बाद इन लोगों द्वारा बनाए गए आलीशान बंगलों को जब्त करने की तैयारी कर ली है और बाकायदा इसके लिए आयकर विभाग को चौहत्तर लोगों के नाम सहित व संबंधित दर्ज मामलों सहित जानकारी तैयार कर एक फाइल तैयार की गई है और जल्द ही इस फाइल को आयकर विभाग को जांच के लिए भेजा जाएगा। पुलिस विभाग द्वारा तैयार की गई इस फाइल में अधिकतर ऐसे नाम हैं जो बाहरी राज्यों से संबंध रखते हैं और पिछले कई सालों से हिमाचल में घर जमीन बनाकर बसे हुए हैं और यहां पर नशा की तस्करी या फिर नशे के सौदागर बन बैठे हैं। पुलिस ने इन चौहत्तर लोगों को नामजद कर फाइल में उतार लिया है और जल्द ही इन पर आयकर विभाग अपने तरीके से कार्रवाई करेगा, जिसके लिए बाकायदा पुलिस ने ये फाइल संबंधित विभाग को भेजने की तैयारी भी पूरी कर ली है।